आज की इस क्लास में हम लोग आपके Bihar board class tenth Sanskrit का जो बुक है, इस बुक के सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर चैप्टर नंबर छः, जिसका नाम है भारतीयसंस्कारा, उसका अध्ययन करेंगे। ये पाठ ऐसा पाठ है जिससे कि तमाम प्रश्न हर साल आपको बोर्ड परीक्षा में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, तो इसलिए बड़ा ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। ध्यान से एक एक बात को अंत तक समझिएगा। चलिए आज की महत्वपूर्ण क्लास की शुरुआत करते हैं। मोबाइल को आप फुल स्क्रीन मोड में करके रख लीजिए और पेन कॉपी लेकर तैयार हो जाए, क्योंकि हम लोग संपूर्ण चैप्टर को बिल्कुल आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे जो छात्र पहली बार इस क्लास से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए हम बता दें कि हम आपको बिहार बोर्ड क्लास टेंथ के संस्कृत के बुक हम लोग एक से शुरू किए हैं चैप्टर से और पीछे हम लोग पाँच तक पढ़ चुके हैं। आज छठा नंबर चैप्टर पढ़ेंगे, तो जिन छात्रों का क्लास छूटा है उनके सुविधा के लिए हम लोग Bihar board class tenth Sanskrit के नाम से एक प्लेलिस्ट तैयार कर दिए हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। तो यहाँ से शुरुआत हो रहा है आपके छठा पाठ, जिसका नाम है भारतीयसंस्कारा। अर्थात कि इस चैप्टर में आपको भारतीय संस्कार के बारे में जो यहाँ पे देख पा रहे हैं सभी सभी संस्कार को कुछ चित्र के माध्यम से दर्शाया गया है। इस पूरे चैप्टर में हम लोग भारतीय संस्कार के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ से आपके पाठ परिचय की शुरुआत हो रही है। तो आइए सबसे पहले हिंदी में पूरे संपूर्ण चैप्टर को समझते हैं, क्योंकि प्रश्न हिंदी में ही आएंगे। यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि भारतीय संस्कृति का अत्यंत वैशिष्ट्य है कि जीवन में समय समय पर संस्कार मनाए जाते हैं। आज संस्कार शब्द व्यंग रूप में प्रयुक्त होता है, किंतु संस्कृति का यह उपकरण ही भारत के व्यक्तित्व का निर्माण करता है। विदेश में रहने वाले भारतीय लोग भी संस्कारों के प्रति सजग और उन्हें जानने की इच्छा रखते हैं। पाठ में उन भारतीय संस्कारों का संक्षिप्त परिचय और महत्व को दर्शाया गया है, निरूपित किया गया है। अर्थात कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है पाठ परिचय में कि जो हमारी भारतीय संस्कृति है, संस्कृति में संस्कार का बड़ा ही महत्व है। हमारे जीवन के हर अवसर पे समय समय पे कोई ना कोई संस्कार का आयोजन होता है। लेकिन आजकल आज के आधुनिक युग में संस्कार शब्द व्यंग रूप में प्रचलित हो गया है, क्योंकि लोग धीरे धीरे संस्कार को और अपने भारतीय संस्कृति को भूलते हुए जा रहे हैं। किंतु यही संस्कृति हमारी पहचान है, यही हमारे भारत के जो संस्कार हैं और इसी संस्कार से जो निर्मित संस्कृति है, इसी संस्कृति की वजह से भारत का एक अलग पहचान है संपूर्ण विश्व के मानचित्र पे। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि संस्कार का आजकल इतना महत्व है कि विदेश में रहने वाले भारतीय लोग भी संस्कारों के प्रति अब जागरूक हो रहे हैं और सोचते हैं कि भारत के संस्कार के बारे में हम जानें और उन्हें पालन करें। संस्कार का सिंपल सा मतलब होता है कि एक गुण का दूसरे गुण में अच्छे गुणों का आदान प्रदान क्या कहलाता है, संस्कार कहलाता है। इस पाठ में हम लोग को भारतीय कुछ महत्वपूर्ण संस्कारों के संक्षिप्त परिचय के बारे में पढ़ना है और उसके महत्व को जानना है। चलिए आपकी चैप्टर की शुरुआत यहाँ से हो रही है, यदि आप बुक रखे होंगे तो मिलाते चलिए भारतीय जीवन से लेकर और यहाँ तक के अर्थ को आइए समझते हैं। संस्कार प्राचीन काल से ही भारतीय जीवन में महत्व रखते हैं। प्राचीन संस्कृति को जानने के लिए संस्कार किए जाते हैं। इस संबंध में ऋषियों की कल्पना थी कि जीवन के सभी मुख्य अवसर पर वेद मंत्रों का पाठ, बड़ों का आशीर्वाद, होम, परिवार के सभी सदस्यों का मिलन, ये सभी संस्कारों का अनुष्ठान करते समय ही संभव है। इस प्रकार संस्कार हमारे लिए महत्वपूर्ण है, किंतु संसार यहाँ पे देखिए लिखा गया, लेकिन यहाँ पे क्या होना चाहिए, संस्कार। किंतु संस्कार का विशेष और मौलिक अर्थ पवित्रता, शुद्धता और मनुष्य के गुणों का निरूपित करना होता है।
इसलिए संस्कार मानव की शुद्धता, दोषों को दूर करना एवं गुणों को निरूपित करने में सहायता करते हैं। यहाँ तक जानकारी दिया जा रहा है कि भारतीय संस्कृति में संस्कार का बड़ा ही महत्व है और प्राचीन काल से ही ये हमारे भारतीय लोगों के जीवन में अत्यंत ही महत्व रखते हैं। प्राचीन संस्कृति हमारी बनी रहे, पहले की हमारी परंपरा बनी रहे, चलते रहे, इसी को जानने के लिए हम लोग संस्कार करते हैं। पहले के ऋषियों की एक कल्पना थी कि जीवन के हर मुख्य अवसर पर वेद मंत्र का पाठ हो, बड़ों का आशीर्वाद मिले, होम हो, परिवार के सभी सदस्यों का मिलन हो, लेकिन ये सभी कब होगा? जब घर पे कोई संस्कार का आयोजन होगा। ये संस्कार से कितना अच्छे अच्छे गुण आपके अंदर संचालित हो सकते हैं कि आपको बड़े का आशीर्वाद मिलेगा, परिवार के सभी सदस्यों का मिलने का मौका भी मिलता है। इस तरह आप देख रहे हैं कि संस्कार का कितना ज्यादा महत्वपूर्ण योगदान है हमारे जीवन में, हमारे चरित्र निर्माण में। और आगे आपसे पूछता है परीक्षा में कि संस्कार का क्या अर्थ है, तो संस्कार का विशेष और मौलिक अर्थ है सिर्फ पवित्रता, शुद्धता और मनुष्य के गुणों का निरूपित करना। था कि संस्कार का एक ही काम है कि हमारे अंदर पवित्रता लाए, हमें तन मन से पवित्र करे, हमें शुद्ध करे और हमारे अंदर अच्छे अच्छे गुणों का संचार करे, यही संस्कार का काम है। संस्कार का देखिए कितना महत्व है कि संस्कार जो है मानव के में शुद्धता लाते हैं। शुद्धता का सिंपल सा तात्पर्य है कि आपके मन से शुद्ध की हर किसी को लेकर आपके अंदर अच्छे भावना का संचार हो और हमारे अंदर जो भी दोष है उनके दूर करने के बारे में संस्कार की से ही हमें जानकारी और प्रेरणा मिलता है। उसके साथ साथ हमारे अंदर अनेक प्रकार के अच्छे अच्छे गुणों का निरूपण संस्कार ही करते हैं। अब आपके बुक में यहाँ से यहाँ तक की शुरुआत हुआ है, तो आइए इसके अर्थ को समझते हैं। यहाँ से तो तमाम प्रश्न हर साल इस साल भी आपको बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि संस्कार प्रायः पांच प्रकार के होते हैं। जन्म के पूर्व तीन, बाल्य अवस्था में छह, संबंधी पांच, गृहस्थ संस्कार विवाह रूप में और एक मरण के बाद तक। इस प्रकार सोलह संस्कार होते हैं। तो यहाँ से ध्यान से समझ लीजिए, आपसे पूछा जा सकता है कि संस्कार को हम लोग कितने प्रकार में बांट कर अध्ययन करते हैं, तो पांच प्रकार में बांट कर पढ़ते हैं। और कुल पांच प्रकार में कितने संस्कार है, तो कुल संस्कार सोलह संस्कार हैं। फिर से मैं प्रश्न को रिपीट करता हूं, मेरे साथ आप भी दोहरा कर याद करते चलिएगा। संस्कार कुल कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। कुल संस्कारों की संख्या कितनी है? सोलह। जन्म से पूर्व कितने संस्कार का आयोजन होता है? बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, तो तीन संस्कार। जन्म के बाद बाल्य अवस्था में कितने संस्कार होता है? तो छह संस्कार। शिक्षा संस्कार के अंतर्गत कितने संस्कार आते हैं? तो पांच। आगे जानकारी दिया गया कि जन्म के पूर्व संस्कारों में गर्भाधान, पुंसवन और सीमंतोन्नयन तीन होते हैं। अर्थात कि जो हम लोग पढ़े कि कुल संस्कार सोलह होते हैं, उसमें जन्म के पूर्व तीन संस्कार का आयोजन हो जाता है। तो उसमें पहला संस्कार होता है गर्भाधान, दूसरा होता है पुंसवन और सीमंतोन्नयन। तो इसको भी याद रखेंगे। पुंसवन संस्कार कब होता है? तो जन्म के पूर्व होता है। गर्भ रक्षा, गर्भस्थ शिशु में उत्तम संस्कार का आरोधन, गर्भवती की प्रसन्नता का प्रायोजन किया जाता है। अर्थात कि जो तीन जन्म के पूर्व संस्कार होते हैं, इसमें इसका उद्देश्य होता है कि गर्भ में जो शिशु पल रहा है उसकी रक्षा करना, गर्भस्थ शिशु के अंतर्गत उत्तम संस्कार का विकास उसके अंदर से ही शुरू हो जाए, ध्यान रखना। और जो महिला गर्भवती हुई है उसकी प्रसन्नता के लिए विशेष आयोजन करना, ताकि उनसे उत्पन्न होने वाला शिशु भी प्रसन्न रहे और वो भी एक अच्छे संस्कार के साथ उसका भी इस दुनिया में आगमन हो। शैशव संस्कारों में जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म और कर्णवेध संस्कार होते हैं। लोग यहाँ पे पढ़े थे कि बाल्य अवस्था में छह संस्कार होते हैं, तो वहीं पे उसे हम बोलते हैं शैशव संस्कार। और शैशव संस्कार में जातकर्म याद रखिएगा, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म और कर्णवेध संस्कार हैं। से पूछा जा सकता है कि शैशव संस्कार कितने होते हैं, तो छह। नाम लिखिए तो ये छह का आप नाम लिख देंगे। और ये पूछा जाए कि कर्णवेध संस्कार किस संस्कार के अंतर्गत आता है, तो शैशव संस्कार या बाल्य अवस्था संस्कार के अंतर्गत आता है। या यही प्रश्न पूछा जाए कि अन्नप्राशन संस्कार किस संस्कार के अंतर्गत आता है, तो बाल्य अवस्था संस्कार या शैशव संस्कार के अंतर्गत आता है। तो ऐसे प्रश्न को आपको समझ कर रखना है। चलिए अब यहाँ से लेकर आपके शिक्षा संस्कार से लेकर और, और इत्यादि तक के अर्थ को समझते हैं। एक एक बात को अगर आप पेन कॉपी लेकर बैठे तो जो जो मैं महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहा हूँ उसको नोट करते जाइए, क्योंकि यहाँ से तमाम प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। चाहे आप सेंटअप परीक्षा दे रहे हो, फाइनल बोर्ड परीक्षा दे रहे हो, देखिए कितना प्रश्न इस चैप्टर से मिलेगा हर साल। आगे जानकारी दिया गया कि शिक्षा संस्कारों में अक्षरारंभ, उपनयन, वेदारंभ, केशांत और समवर्तन संस्कार की परिकल्पना की गई है। अर्थात कि जन्म से पूर्व हम लोग तीन संस्कार का नाम देख लिए, उसके बाद बाल्य अवस्था अर्थात कि शैशवावस्था वाले छह संस्कारों के नाम हम लोग देख लिए। अब शिक्षा संस्कार में हम लोग पढ़े थे, शिक्षा संस्कार में पांच संस्कार होते हैं, तो उनका नाम बताया गया अक्षरारंभ, उपनयन, वेदारंभ, केशांत और समवर्तन संस्कार शिक्षा संस्कार के अंतर्गत आते हैं। तो इनका नाम आपको याद रखना है। अगर पूछा जाए उपनयन संस्कार किस संस्कार के अंतर्गत होता है, शिक्षा संस्कार के अंतर्गत। तो ऐसे ही अक्षरारंभ कोई भी पूछा जाए तो ऐसे आपको जवाब दे देना है। अक्षरारंभ में शिशु अक्षर लेखन और अंक लेखन प्रारंभ करते हैं, अर्थात कि जो आपका इसमें पहली बार अक्षरारंभ संस्कार होगा, इसमें शिशु को पहली बार अक्षर लिखने का अभ्यास कराया जाता है और अंक लिखने का एक दो तीन लिखने का प्रयास कराया जाता है। उपनयन संस्कार का अर्थ होता है कि गुरु के द्वारा शिष्य को अपने घर गुरु को ले जाना, जहां शिष्य शिक्षा नियमों का पालन करते हुए अध्ययन करें। वे नियम है ब्रह्मचर्य व्रत में सम्मिलित होने का। प्राचीन काल में शिष्य ब्रह्मचारी कहे जाते थे, गुरु गृह में ही शिष्य वेदाध्ययन शुरू करता था कि घर पे बच्चों को अक्षर लेखन का अभ्यास करा के, और प्राचीन काल में उसके बाद होता था उपनयन संस्कार। और इसके बाद उपनयन संस्कार आयोजन होने के बाद पहले कोई भी शिक्षा आप देखे होंगे कि पहले की शिक्षा कहाँ मिलता था, गुरुकुल में, अर्थात कि गुरु के आश्रम में जाकर रहकर छात्र शिक्षा ग्रहण करते थे। यही उपनयन संस्कार का आयोजन होता था। उसके बाद गुरु जो है अपने साथ शिष्यों को लेकर जाते थे अपने घर पे गुरुकुल में, और वहां पे शिष्यों को रहकर शिक्षा नियम का पालन करते हुए वो लोग अध्ययन करते थे और उन्हें बोला जाता था कि इतने शिष्य सभी ब्रह्मचारी हैं, ब्रह्मचर्य व्रत का धारण कर लिए हैं। पहले जैसे आप अभी स्कूल कॉलेज में पढ़ाई करते हैं तो पहले वैसे स्कूल कॉलेज नहीं था, आप रामायण महाभारत में देखे भी होंगे, उसमें गुरु गृह पे ही जाके शिष्य वेद का अध्ययन करते थे। ये जानकारी दिया गया है कि वेदों का अध्ययन प्राचीन शिक्षा में उत्कृष्ट माना जाता था, अर्थात कि पहले सबसे उच्च शिक्षा होती थी, जो वेद जान लिया वो समझिए सब चीज जान लिया। पहले के लोगों की ऐसी अवधारणा थी। केशांत संस्कार में गुरु गृह में ही शिष्य को प्रथम और क्षौर कर्म होते थे। केशांत संस्कार का भी आयोजन कहाँ होता था, तो गुरु के घर पे ही।
यहाँ गोदान मुख्य क्रम था, इसीलिए साहित्य ग्रंथों में इसका परिवर्तित नाम गोदान संस्कार भी मिलते हैं। गोदान संस्कार भी कहाँ आयोजन होता था? तो गुरुकुल में। वर्तन संस्कार का अर्थ या उद्देश्य शिष्य को गृह से गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना, अर्थात कि जैसे ही आपका शिक्षा जब उस समय समाप्त होता था तो उसके बाद अंतिम गुरु के घर पे अंतिम जो शिष्यों का संस्कार होता था उसका नाम था समवर्तन संस्कार। और समवर्तन संस्कार के बाद शिष्य जो है वो गुरु गृह से अर्थात कि गुरुकुल से निकलकर अपने घर के लिए गृहस्थ जीवन के लिए प्रस्थान करते थे। शिक्षा समाप्ति पर गुरु शिष्यों को उपदेश देकर घर भेजते थे। उपदेशों में प्रायः जीवन के कार्य अर्थात धर्मों का प्रतिपादन किया जाता था, जैसे सत्य बोलो, धर्म का आचरण करो, स्वाध्याय में प्रमाद न करो इत्यादि। अर्थात कि जैसे ही समवर्तन संस्कार होता था उसके बाद गुरु जो थे वो अपने शिष्यों को उपदेश देते थे कि ठीक है आप अब जाइए यहाँ से गृहस्थ जीवन में प्रवेश कीजिए, लेकिन आपको ये कुछ बातों का ध्यान रखना है कि आपको हमेशा सत्य बोलना है, धर्म का आचरण करना है, स्वाध्याय में प्रमाद नहीं करना, चाहे आप पढ़ रहे हो कोई भी काम कर रहे हो तो उसमें आपको किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं बरतना है, पूरे ईमानदारी से कार्य करना है। तो सोचिए इन संस्कारों के माध्यम से पल कितना अच्छा अच्छा गुण हर किसी के अंतर्गत रूपित किया जाता है। तो आप समझ सकते हैं इन संस्कारों को आज के युग में कितना ज्यादा आवश्यकता है कि ये सब गुण अगर आपके अंदर रहता है तभी आप एक अच्छे इंसान और सफल इंसान बन सकते हैं। अब यहाँ से जो विवाह संस्कार से लेकर और रीति तक दिया गया इसके अर्थ को आइए पहले जानते हैं। हम लोग सिर्फ हिंदी देख रहे हैं, आगे हम लोग सभी संस्कार के बारे में आप कैसे जान सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि विवाह संस्कार के द्वारा ही मनुष्य वस्तुतः गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता था। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि किस संस्कार के द्वारा मनुष्य गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है, तो विवाह संस्कार के द्वारा। विवाह एक पवित्र संस्कार है जिसमें विभिन्न प्रकार के कर्मकांड होते हैं। इनमें वागदान, मंडप निर्माण, वधू के घर पे वर पक्ष का स्वागत, वर और वधू का परस्पर देखना, कन्यादान, अग्नि स्थापना, पाणी ग्रहण, लाजा, धान के लावे का होम, सप्तपदी सिंदूरदान इत्यादि। सभी जगह पर यह विवाह संस्कार का समान रूप से आयोजन होता है। अर्थात कि विवाह संस्कार को सभी मानव जीवन में जितने भी हम लोग संस्कार पढ़े उन सभी में पवित्र संस्कार माना गया है, क्योंकि इसमें देखिए एक विवाह संस्कार में काफी कर्मकांड किए जाते हैं, वागदान से लेकर और आपके यहाँ पे सिंदूर दान तक। यहाँ से तमाम प्रश्न पूछा जाता है, जैसे बहुत बार प्रश्न पूछा है कि पाणी ग्रहण संस्कार किसके अंतर्गत आता है, तो विवाह संस्कार के अंतर्गत। कन्यादान संस्कार किसके अंतर्गत आता है, तो विवाह संस्कार के अंतर्गत। या कभी-कभी दो नंबर के जो यहाँ से दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछा जाता है उसमें भी पूछा जाता है कि विवाह संस्कार के बारे में लिखिए, संस्कार के अंतर्गत कौन-कौन कर्मकांड होते हैं, तो ये सभी आपको यहाँ से लेकर और यहाँ तक जानकारी देना पड़ेगा, तो इसको आपको ध्यान से याद रखना है। आगे जानकारी दिया गया कि इसके बाद गर्भाधान आदि संस्कार पुनः प्रारंभ होते हैं और जीवन चक्र घूमता है। अर्थात कि देखिए जैसे ही फिर यहाँ पे विवाह संस्कार हो गया तो इसके बाद अब एक ही संस्कार शेष रहता है, मरने के बाद अंत्येष्टि संस्कार। जैसे ही विवाह संस्कार होगा इसके बाद मरने के बाद एक ही संस्कार शेष होता है, अंत्येष्टि संस्कार। तो अंत्येष्टि संस्कार कब किया जाता है, मरने के बाद।
इस प्रकार भारतीय जीवन दर्शन में संस्कार महत्वपूर्ण उपादान है। आपने देखा कि भारतीय जीवन दर्शन में, भारतीयों के जीवन में संस्कार का कितना महत्वपूर्ण योगदान है। तो हम लोग सिर्फ आपके चैप्टर के पूरे अर्थ को समझ लिए, चैप्टर का अर्थ समाप्त हो गया, लेकिन प्रश्न यहाँ से तमाम आएंगे। लेकिन आपको यदि डिटेल में जानना है कि गर्भाधान संस्कार में क्या होता है, वागदान संस्कार में क्या होता है, मंडप निर्माण संस्कार में क्या होता है, समावर्तन संस्कार में क्या होता है, या जो भी हम लोग पीछे पढ़े हैं सोलह संस्कार की जो हम लोग चर्चा की है, इन सोलह संस्कार में क्या होता है, डिटेल में आपको जानकारी चाहिए। और उसके साथ साथ इस चैप्टर से कई रूप में सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं, उनका जवाब आप कैसे लिखेंगे, तो इन सभी की जानकारी मैं आपको पहले दे चुका हूं, इसलिए मैं आपको यहाँ पे नहीं बता रहा हूं। तो यहाँ पे स्क्रीन पे जो आपको वीडियो दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करके आप वो सभी जानकारी देख जरूर देख लीजिएगा। या आपको नहीं मिलता है वीडियो का लिंक तो आप नीचे कमेंट करके भी मांग सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर जानकारी दीजिएगा कि आपके लिए अगर एक क्लास महत्वपूर्ण है तो हम लोग ऐसे ही कंटिन्यू करने का इस क्लास को प्रयास करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।